भिंड जिले के अटेर विधानसभा क्षेत्र के फूप कस्बे में पानी पीने से वार्ड क्रमांक छह और सात के लोग इस समय उल्टी दस्त बेचैनी के मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। इन मरीजों की संख्या की बात की जाए तो बीते दो दिन में पचास से अधिक लोग इस समस्या से संक्रमित हुए हैं। स्थानीय लोगों का आरोप है कि जिन लोगों के घरों में नलों की सप्लाई से आने वाले पानी का सेवन किया वह इस समय गंभीर बीमार हैं। लगातार मरीजों की संख्या बढ़ने के बाद जब इस मामले की जानकारी स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को लगी तो खलबली मच गई और अस्पताल में आने वाले मरीजों के लिए स्वास्थ्य विभाग के अमले के द्वारा मरीजों का उपचार किया जा रहा है। मामले की जानकारी लगते ही कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव के निर्देश पर मौका मुआयना करने एस डी एम तहसीलदार सहित स्वास्थ्य विभाग से सी एम एच ओ शिवराम सिंह कुशवाहा ने फूप कस्बे के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचकर मरीजों का हाल जाना और संबंधित अधिकारी कर्मचारियों को बेहतर उपचार के निर्देश दिए। हालांकि इस मामले पर बी एम ओ सिद्धार्थ सिंह चौहान का कहना है कि दो दिन में करीब पचास से अधिक मरीज उल्टी दस्त घबराहट की समस्या से जूझते हुए आए हैं। इनमें पांच अति गंभीर मरीजों को जिला चिकित्सालय रेफर किया गया, शेष का फूप अस्पताल में इलाज चल रहा है और इस समय हालात काबू करने में जुटे हुए हैं। स्थानीय लोगों का और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है लोगों के घरों में आने वाले पीने के पानी से यह समस्या उत्पन्न हुई है। इसको लेकर पी एच ई विभाग ने लोगों के घरों से पीने के पानी के सैंपल लेकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। अचानक इतनी बड़ी तादाद में लोग एक साथ एक ही लक्षणों से पीड़ित क्यों आ रहे हैं?
बीमार हो रहे हैं, क्या समस्या है?
ये पानी की वजह से हो रहे हैं, सब लोगों को दिक्कत आ रही है।
आपके घर में कितने लोग बीमार हैं?
हैं पाँच छः लोग बीमार हैं।
आपके घर में जो बीमारी के चलते मौत हुई है, वो क्या मौत हुई है वो?
हाँ, दादाजी की मौत हुई है।
किस वजह से मौत हुई है?
ये पानी के चक्कर में हुई थी।
ये पानी क्या नल जल योजना से आ रहा है?
हाँ, आर ओ वाला पानी।
क्या नाम है आपका?
शिवम श्रीवास।
कितने आपके कस्बे में कितने लगभग कितने लोग बीमार हैं?
ज़्यादातर सभी लोग हैं, पूरे मोहल्ले को दिक्कत है।
क्या नाम है आपका?
मेरा शिवम।
परेशानी भाई उल्टी और दस्त।
ये कितने दिन से परेशानी?
हमें तीन चार दिन से, और घर में पांच लोग हैं, पांचों बीमार हैं।
तो ये परेशानी काहे से आ रही है?
ये पानी से परेशानी है।
ये पानी आता कहाँ से?
पानी जे का नाम जे टंकी में जे मर गए जाने को पच्चीस तीन सौ के को पानी आता है, और सी ओ में सुनता नहीं है, सी ओ मियाँ है, वो कोई सुनता ही नहीं है। हेडपम्प में देखो पीरा पानी दे रहे हैं, अब काकुल पीरा पानी पिए, कोई अब सफाई वफाई कराते नहीं है।
आप आपके मोहल्ले में लगभग इस बीमारी से कितने लोग ग्रसित हैं?
पर साठ सत्तर लोग होंगे।
और इस बीमारी से मौत कितनी कितने लोगों?
मौत हो गई तीन आदमी की।
जिनका क्या नाम है?
एक का है चौधरी बैजनाथ और एक को है का नाम आसाराम नाई और एक बच्ची है।
तो प्रशासन की तरफ से यहाँ कोई टीम नहीं आई?
हाँ, प्रशासन की तरफ से टीम आई, डॉक्टर आए, चौहान आए, अकेले कोई अंतर नहीं है। बोतलें पानी की चढ़ाई देता है और कोई अंतर नहीं है।
क्या नाम है आपका?
देवेंद्र दीक्षित,
कौन से कस्बे से?
चौधर मानस, वार्ड नंबर सात।
आपको कितनी बोतल लगी है तब आप?
हमारी पंद्रह बोतलें लग चुकी और पांच और लगे हुए को जा रहे हैं।
तो प्राइवेट इलाज करवा रहे हैं?
हाँ, प्राइवेट इलाज कराओ।
क्या नाम है आपका?
देवेंद्र दीक्षित।
नहीं आई थी।
यही परेशानी पहले मैंने उल्टी टट्टी भाई एक दिन, हाँ, और फिर उल्टी टट्टी है फिर मागू जी पवन दवाई ले आई। हाँ, दवाई से मैंने आराम मिलेगा। और ये पाइप लाइन फूटी हो चाहे कछु मतलब भाव हो गंदगी के मारे भाई हो चाहे कछु। तीन लोग तो घर में सदस्य बाईस आदमी भाई मोहल्ला में सात नंबर बाट है माँ।
कितने दिन कितने दिन से परेशानी आ रही है यार?
ये कम आठ रोज आएगा यहाँ में। हाँ, बड़े रहो आठ दिन आएगा बराबर है। परे घर हम पहली पहली सत्य तो मैं बीमार भाई।
तो पूरे फूप कस्बे में कि आपके वार्ड में?
नहीं, पूरे कस्बा वैसे कस्बा जब आज तीन नंबर तीन सात नंबर बाट हम ज़्यादा दिक्कतें।
अच्छा।
जो सुनने में आया जो चौधरी gwalior गए थे वो रास्ते में खत्म हो गए, क्या नाम था उनका?
हाँ, बे बे मैंने को बैजनाथ का सो जो बैजनाथ चौधरी।
अच्छा, उनको भी यही तकलीफ थी, खत्म हो गए एक व्यक्ति?
हाँ, जाइए दी जाइए खत्म है ब्याह ले। हाँ, गैल में ही गए गैल में
अरे।
आपका नाम क्या है?
माँ कपूर जी।
हमको परेशानी है, हम बाहर में थे और ये हम पाँच बजे खड़े भए तो मैंने पानी पिया, ये एक बोतल ये घर से भर के ले जाता है ये। ताके बाद फिर हम लेटरिन गए, लेटरिन हो गए थोड़ी देर बाद फिर लेटरिन में लगी है ये। फिर हमें चलो वैसे ही हो ये जब हम जो फिर चले फिर तीसरी बार फिर हाल ये फिर दस्त भाई बताइए। और पेशाब ये है, पेशाब मन, मन करता है पेशाब लगी है, ले पेशाब के संग में ये दस दस छूट जाते हैं बताइए। बिल्कुल सात आठ पानी है, बिल्कुल लीले एकदम दस्त, बिल्कुल ये सफ़ेद पानी बिल्कुल ये।
जो ये परेशानी आपको आ रही है कैसे आ रही है?
हमें तो ये पानी पानी से ही हमें कोई ये दिक्कत है। कहाँ से अगर ये हम अकेले का हमारे पूरे मोहल्ला में ये हालत ख़राब है। ये
कितने दिन से परेशानी आपको आ रही है?
ये परेशानी तो अचानक चक्री है, कोई जो दो दो ना भाई तो तीन तीन दिन तीन दिन से ही तीन दिन से ये दिक्कत बढ़ गई है।
इस वार्ड में कितने लोग परेशान हैं ऐसी बीमारी से?
इस वार्ड में जो है दो लोग तो ख़त्म ही हो गए हमारे ये पड़ोसी में ये, और करीब बीस पच्चीस पच्चीस छब्बीस लोग ये अभी तक ये जाके मरी जाए। ये
खत्म कौन कौन हुए?
अच्छा, जब ये अब ये समस्या थी तो स्थानीय जनप्रतिनिधियों को, अधिकारियों को नहीं बताया था क्या?
अधिकारियों को तो ये तब बताया है, ये कल जब डॉक्टर को बताया है बताइए, जब केस बढ़े तो उसे बोले जाए ये जैसे बीमारी बढ़ रही है ये, तो उनने ये हाल ही है आए रात में ये टीम पहुँचाई उनने ये, और घर घर से ये एम्बुलेंस ये लाइव करना ये आए बताइए, और सारी रात ये और घूमे हुए बताइए, कोई कभी नहीं हुआ है पहले।
हम्म। ये पहली बार हुआ है कि इससे पहले भी? पहली बार।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम गणेश शर्मा है, साथ में।
कौन से वार्ड में रहते हैं?
है, उसी के कारण ये समस्या है। ज़्यादातर लोगों को सारे एक ही जैसे सिम्टम्स हैं, जैसे कि ज़्यादातर जो कॉमन सिम्टम्स हैं उसमें से एक तो आपके दस्त हैं, ठीक है, और उल्टी है, और किसी किसी को चक्कर भी आ रहा है। और इसके लिए जिन्होंने अगर प्राइवेट मेडिकेशन लिया है, जिन्होंने जाके उनको रिलीफ मिल गई है, जिन्होंने अर्ली स्टेज पे मेडिकेशन ले लिया है, ड्रिप वगैरह लगवा ली है, तो उनको कुछ लोगों को आराम मिला है। बाकी अगर वैसे देखा जाए तो हर घर में मान लो कोई ज़्यादा सीरियस नहीं है, फिर भी प्रॉब्लम सबको है, थोड़ी बहुत भी हो लेकिन प्रॉब्लम सबको है। और कुछ लोग हैं जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में गए हैं, ज़्यादातर वहाँ N N S O R L की बॉटल्स ही लगाई जा रही हैं, जो बेसिक मेडिकेशन है सिर्फ वही दिया जा रहा है। कोई प्रॉपर मेडिकेशन ना, जितना मैंने ऑब्ज़र्व किया मुझे तो नहीं लगा क्योंकि प्रॉपर मेडिकेशन दिया गया है।
इससे इससे कोई हताहत भी हुई है?
हाँ, जितना मतलब मेरी नॉलेज में उसके हिसाब से तीन लोगों की जान गई है, जिसमें से दो लोग थोड़े एज थे और एक बच्ची की है जो I think बारह तेरह साल की है।
अच्छा
आप क्या नाम है आपका?
कौशल शर्मा।
अच्छा कौशल जी, ये बताइए कि जैसे जो पानी पीने सभी को समस्या क्यों नहीं आई? क्या कोई आर ओ का अलग से पानी पी?
क्योंकि हाँ, ये ये है कि कुछ लोग मतलब बॉटल्स लेके आते हैं फ़िल्टर्ड वाटर की, तो अगर जो लोग वो पानी कंज्यूम कर रहे हैं उनको प्रॉब्लम कम हुई है, या फिर जो जैसे हैंडपम्प भी हैं तो हैंडपम्प का जो पानी कंज्यूम कर रहे हैं उनको प्रॉब्लम कम हो रही है एज़ कम्पेयर टू जो लोग जो नल का पानी या जो बोरवेल का पानी आता है जो नगर पालिका की तरफ से।
जी, नल जल योजना वाले पानी से समस्या है?
हाँ हाँ एग्जैक्टली, वो उसी से उसी से प्रॉब्लम।
हैं?
अब ये नहीं पता है कि किस वजह से है, लेकिन जो लोग वो पानी कंज्यूम कर रहे हैं उनको ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। हाँ
नल जल वाले जो पानी है।
हाँ हाँ, जो नगर पालिका की तरफ से जो पानी आता है उसको जो लोग कंज्यूम कर रहे हैं उनको ही, जैसे मेरे घर में भी मेरे ताऊ को जो प्रॉब्लम है तो वो क्या है, नल का ही पानी भर के ले जाते हैं, वही पानी पीते हैं, तो सिर्फ उन्हीं को वो समस्या हुई है। बाकी मेरे घर में जैसे मुझे भी प्रॉब्लम हुई है, लेकिन मुझे बहुत हल्की प्रॉब्लम हुई है, ज़्यादा कोई नहीं हुआ है। तो मैंने ओ आर एस वगैरह लिया है तो उससे थोड़ा रिलीफ है।
क्या नाम है?
कौशल शर्मा, यहीं वार्ड नंबर सात, विलेज फूप।
कहाँ रहते?
हाँ हाँ।
खूब कौन सा कस्बा?
बहुत अपनी तत्परता के साथ में ये देखा कि सुबह से उनके पास एक पर्टिकुलर क्रम में जो लोग आ रहे थे उल्टी दस्त के सिम्टम के साथ, उनने उनको आइडेंटिफाई किया। वो वो सारे मरीज पाँच छः वार्ड से जो यहीं अर्बन का एरिया है उसी से आ रहे थे, तो उनको सभी को आइडेंटिफाई करके यहाँ पे ट्रीटमेंट चालू किया। और जैसे ही उनको लगा कि ये सभी लोग एक ही वार्ड से आ रहे हैं और कुछ ना कुछ यहाँ पे दिक्कत है, तो वैसे ही उनने जिला स्तरीय टीम को इन्फॉर्म किया। वहाँ से हमारी जिला स्तरीय टीम सी एम एच ओ साहब के मार्गदर्शन में यहाँ पे आई। आवश्यक दवाएं, सामग्री और सभी हेल्थ टीम यहाँ पे आके रात भर सभी ने आ, सारे घरों को हाउस टू हाउस सर्वे किया। और जो यहाँ के मरीज़ थे, आ, हमें दो लोग गंभीर आ, ऐसे मरीज़ मिले जिनको परेशानी हो रही थी, उनको हमने एम्बुलेंस से यहाँ तक बुलवाया भी। और बाकी जो भी वार्ड में ऐसे मरीज़ थे, बच्चे थे जिनको परेशानी ज़्यादा हो रही थी, वो यहाँ पे स्वास्थ्य लाभ लेके आई we fluid लगवा के और पूर्णतः स्वस्थ होके यहाँ से गए हैं।
इस तरह के मरीजों की कितनी संख्या होगी?
जैसे अभी डॉक्टर साहब ने बताया, क्योंकि कल भी हमने यहाँ करीब आठ दस लोगों को जिनको एडमिट किया था उनको ट्रीटमेंट दिया था। आज भी सुबह से मैं देख रहा हूँ यहाँ पे करीब बारह लोगों के ओ पी डी यहाँ पे I P D में जो मरीज़ दिखाने आए थे उनको हमने आई आई we fluid से, अभी आप देखें वर्तमान में सारे बेड्स खाली भी हैं, वो सभी लोग सफलतापूर्वक ट्रीटमेंट लेके जा चुके हैं यहाँ से।
अच्छा, ये हाहाकार जो मचा है वो वजह क्या है?
जी उसका जो जैसे देखें ये जो फूप का ब्लॉक है हमारा, यहाँ पे अर्बन क्षेत्र में जो वार्ड हैं उनमें सभी वार्डों में केवल पाँच वो छः और सात में हमें ये देखने में आया वहाँ पे कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था। तो जैसा वहाँ के लोगों से भी, स्थानीय लोगों से हमने जानकारी ली, उनने बताया कि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क के कारण दो से तीन दिन से आ, कुछ गंदा पानी सप्लाई हो रहा था, जिसकी उनने शिकायत भी की थी स्थानीय जो भी जिम्मेदार लोग हैं उनसे सभी से। तो आ, उसी गंदे पानी के कारण उनको बुखार, उल्टी, दस्त की परेशानी हुई, आ, जिसके कारण आ, केस आना शुरू हुए हैं।
डी एम साहब भी आए थे
अभी आ, नहीं, अभी तो आ, कल
कल आए थे,
एस डी एम साहब का दौरा हुआ था।
हाँ एस डी एम साहब और तहसीलदार साहब, प्रशासन की टीम ने सभी ने, हाँ उनके मार्गदर्शन में पूरी टीम आई और कलेक्टर साहब के मार्गदर्शन में यहाँ पे पी एच ई की टीम ने भी निरीक्षण किया है।
कलेक्टर साहब आए थे क्या?
उनने यहाँ सारे वाटर सोर्स को आइडेंटिफाई किया, उन्हीं के मार्गदर्शन में स्वास्थ्य विभाग की टीम भी हमारी काम कर रही है।
पता है कितने लोग हुए इसमें, मौत कितनी
नहीं, कैजुअल्टी हमारे यहाँ से कोई भी रिपोर्टेड नहीं है, क्योंकि नहीं नहीं ऐसा कोई भी केस रिपोर्ट नहीं है कैजुअल्टी में।
बता रहे तीन लोगों की मौत हुई है।
वार्ड क्रमांक छः और सात से काफ़ी ज़्यादा उल्टी के और दस्त के मरीज़ आ रहे थे, जिसमें कि ज़्यादातर लोग जो बुज़ुर्ग हैं और बच्चे हैं वो शामिल थे। ये जो दूषित पानी है उसके सेवन के कारण ये महामारी जैसा थोड़ा सा फैला था। टोटल कल से लेके अभी तक हमारे पास पचास से साठ मरीज़ आ चुके हैं, जिसमें से कि लगभग पचपन से छप्पन मरीज़ स्वस्थ होकर बिल्कुल अपने घर पे हैं, जिनको कि दवाइयाँ हम लोगों ने दे दी थी, फ्लूइड्स लगवा के, इंजेक्शन्स लगवा के, जो भी आवश्यक दवाइयाँ हैं उनके साथ हम लोगों ने घर पे भेज दिया है। अभी हमारे पास चार मरीज़ थे, जिनमें से कि तीन को हमने डिस्चार्ज कर दिया है, दो मरीज़ अभी भी हमारे पास हैं।
इस बीमारी की वजह क्या है?
देखिए, मुख्यतः वजह जहाँ तक समझ में आ रही है उसकी वजह दूषित पानी है, जिसके सेवन के कारण मरीज़ को ये पेट का इन्फेक्शन फैला है, जिससे कि उल्टी और दस्त तथा पेट में मरोड़ तथा हल्का बुखार के लक्षण के साथ मरीज़ आ रहे हैं।
इसमें इस बीमारी से मौत कितने लोगों की है?
ट्रेजरी कितने लोग?
देखिए, हमारे यहाँ से अभी कोई भी ऐसी कैजुअल्टी रिपोर्ट नहीं करी गई है। दो मरीज़ जो कि हमने जिला अस्पताल भिंड के लिए रेफ़र करे थे, उसमें से जो एक बड़ी उम्र वाले दादा हैं बैजनाथ जी, उनको पहले से ट्यूबरकुलर इन्फेक्शन तथा क्रिएटिनिन उनका जो किडनी का है वो बढ़ा हुआ था काफ़ी, तो और उनकी उम्र भी अस्सी साल के आसपास थी, तो उनकी एक कैजुअल्टी की अभी जस्ट अभी आधे घंटे पहले हमें सूचना प्राप्त हुई है।
एक बच्ची भी खत्म हुई है और एक दादा कल हुए हैं।
नहीं नहीं बच्ची।
देखिए, बच्ची के अभी कोई भी ऐसा हमारे पास सूचना उपलब्ध नहीं है तथा इस बारे में हम लोग एक बार जिला चिकित्सालय से चर्चा करके हम हम लोगों ने कल रात को ही, कल शाम को छः बजे मैंने सभी नगर परिषद के जो पार्षद हैं यहाँ के, उन सब के साथ मीटिंग लेके इस पानी का जो जो सप्लाई हो रही है उसको रोकने के लिए हम लोगों ने आग्रह किया था।
नहीं वो अब प्रशासन क्या आगे कदम उठाने वाला है इस महामारी से निपटने के लिए?
एक गाड़ी के माध्यम से हम लोगों ने लाउड स्पीकर के थ्रू सबको ये संदेश पहुंचा दिया था कि पानी उबाल के उपयोग करें तथा इस दूषित पानी का उपयोग ना करें। किसी को भी अगर समस्या होती है तो तुरंत सीधे अस्पताल में संपर्क करें तथा किसी भी झोला छाप द्वारा इलाज ना कराएं।
लेकिन लोगों का आरोप है कि सरकारी अस्पताल में लोगों को इतनी जल्दी अ, मतलब रिकवरी नहीं मिल पा रही है जितने कि प्राइवेट अस्पतालों से।
नहीं, देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और मैं ये चीज़ बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूँ कि पहले तो यहाँ पर कोई भी प्राइवेट अस्पताल ऐसा डिग्री धारक डॉक्टर वाला नहीं है जहाँ की मरीज़ को इलाज दिया जा सके। हर जगह सिर्फ जो झोला छाप डॉक्टर हैं उनके द्वारा इलाज दिया जा रहा है। हमारे सरकारी अस्पताल में कल से लगभग पचपन से साठ मरीज़ आ चुके हैं, जो कि जिसमें से कि लगभग पचास से पचपन मरीज़ बिल्कुल स्वस्थ होकर अपने घर पे गए हैं। हम लोगों ने वार्ड में एक एम्बुलेंस की व्यवस्था भी करवा दी थी अलग से, जिससे कि कोई भी गंभीर मरीज़ हो उसको हम लोग अपने यहाँ ला सकें।
सबके सिम्टम एक ही है।
सबके सिम्टम, ये भी एक बहुत बड़ी एक अच्छी कॉमन बात है कि सबके सिम्टम्स मैच कर रहे हैं, सबको राइस वाटर डायरिया जैसा हुआ है, सबको सेम एंट्रिक फीवर जैसा पेन हो रहा है और इसके अलावा उल्टियाँ लगभग सभी मरीजों को पाई गई हैं। तो तथा इसी से ये कंफर्म हो रहा है कि ये एक कॉमन पॉइंट सोर्स से ये इन्फेक्शन फैला है।
और इसीलिए हम लोगों ने रात को दो बजे तक वार्ड नंबर छः और वार्ड नंबर सात का पूरा सर्वे किया था, जहां की हम लोगों ने हर एक मरीज़ को वहां पे दवा जाके घर घर पे उपलब्ध कराई है।
अच्छा, प्रशासन की कौन कौन टीम आई है स्वास्थ्य विभाग से? और
स्वास्थ्य विभाग से हम लोगों ने रात को हमारे एपिडेमियोलॉजिस्ट डॉक्टर सोनी सर के साथ हम लोगों ने रात भर सर्वे किया है। सुबह हमारे जो डी एच ओ सर हैं डॉक्टर डी के शर्मा सर तथा सी एम एच ओ साहब हैं doctor Shivram Kushwaha sir, D P M साहब हैं, वो लोग अभी सभी उपस्थित थे तथा अभी आधे घंटे पहले ही सब लोग गए हैं यहाँ से।
अच्छा, जो जिन वार्डों में ये समस्या आ रही है उन वार्डों के समीप एक पुराना उप स्वास्थ्य केंद्र है, उस, उस उसमें बताते हैं कि कोई भी सुविधा नहीं मिल पाती फर्स्ट एड के लिए।
जी जी पुराना स्वास्थ्य केंद्र तो वो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था जो कि अभी क्रियाशील नहीं है, उसको ही अपडेट करके ये सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बना है।
हम्म हम्म
एक ज, एक जो कस्बा है वहाँ पर एक स्वास्थ्य केंद्र हो सकता है जो कि अभी फूप में सी एस सी बन गया है।
हम्म
वो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था, वो अभी फंक्शनल नहीं है।
तात्कालिक राहत के लिए क्या वहाँ स्वास्थ्य सुविधा मिल सकती है लोगों को?
जी देखिए, उस समय पे जो हमारा आंगनवाड़ी केंद्र है वहाँ से लगातार ओ आर एस की सप्लाई, जिंक की सप्लाई तथा और भी अन्य जो मेट्रोजिल वगैरह दवाइयाँ हैं वो सब हम लोग आंगनवाड़ी से तथा हाउस टू हाउस सर्वे करवा के उपलब्ध करा रहे हैं अपनी ए एन एम और आशा के माध्यम से।
ठीक।
बीमारी की खबर जो आई और हम लोगों ने सैंपल लिए हैं वहाँ, और सैंपल का परीक्षण जिले की प्रयोगशाला में किया जा रहा है।
हम्म।
और इसमें हम ये संभावना तलाश रहे हैं कि कहीं कोई सीवेज का पानी या कोई लैट्रिन वगैरह का कहीं से कोई इंटरप्शन तो नहीं हो गया है, या नाली वगैरह का पानी, तो उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं। और इसमें क्लोराइड की मात्रा और जो बैक्टीरिया वगैरह हैं इनकी चेकिंग कर रहे हैं।
सर, अभी तक किन किन पैमानों पर जांच पूरी हो गई है, क्या प्राथमिक दृष्टया जांच में निकल के आया है?
नहीं, नहीं अभी अभी जो प्राथमिक जांच की है वो तो अभी क्लोराइड चेक किया है, पर उसमें उतना ट्रेस नहीं हो रहा है। पर अभी जो बैक्टीरिया वगैरह जो रहते हैं जिससे कि हैजा जैसी बीमारी फैलती है या बीमारियां फैलती हैं जो कि सीवेज में या लैट्रिन में पाई जाती हैं, तो उनका टेस्टिंग में चौबीस घंटे लगते हैं सैंपल का टेस्ट करने में, तो उसकी फाइनल रिपोर्ट कल तक आ पाएगी।
भिंड से श्याम सुंदर उपाध्याय की रिपोर्ट।